इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Facebook Sales Funnel कैसे बनाया जाता है। इसी funnel का यूज करके दीपक सर ने 1 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया Facebook के ऊपर।
तो 22 जुलाई 2019 से 9 मार्च 2020 के बीच में हमारा रेवेन्यू देखो एक करोड़ एक लाख नौ हजार आठ सौ छियानवे रुपए। जी हाँ, 1 करोड़ से ज़्यादा का रेवेन्यू हम कर चुके हैं, 1 करोड़ से ज़्यादा।
इस वीडियो में जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ Facebook Sales Funnel बनाने का, ये आपको सिर्फ और सिर्फ पेड कोर्सेज में ही मिलेगा। ये आपको फ्री में कहीं पर भी अवेलेबल नहीं होगा। तो इसलिए इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और एंड तक पूरा देखना, ताकि आपको इस वीडियो के सारे स्टेप क्लियरली समझ में आए और आप एक successful Facebook sale funnel create कर पाओ। यकीन मानिए मेरा, अगर आपने ये Facebook Sales Funnel आपने सही से क्रिएट कर लिया तो आप Facebook के ऊपर किसी भी चीज़ को अनलिमिटेड सेल कर सकते हो। इतना पावरफुल है ये sales funnel. तो इसलिए इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और पूरा देखना, ताकि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आए कि किस तरीके से Facebook sales funnel क्रिएट किया जाता है। लोग एक एक करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं सिर्फ Facebook के थ्रू। इसका करंट एग्जाम्पल है दीपक सर। दीपक सर ने 1 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया सिर्फ और सिर्फ Facebook के थ्रू। तो आपको भी वो सक्सेस रेशियो चाहिए Facebook के थ्रू, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से Facebook के ऊपर सेल्स जनरेट की जाती है। और ऐसा सीक्रेट कंटेंट आपको फ्री में सिर्फ हमारे चैनल पर ही मिलेगा। जल्दी से उस रेड कलर के बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, ताकि आपकी आने वाली कोई भी स्पेशल वीडियो मिस ना हो। तो स्वागत है आपका इस चैनल पे, मेरा नाम है सैयद सिद्दीक और आप देख रहे हो Digital Ventures. ये Facebook Sales Funnel क्रिएट करने के लिए आपको सिर्फ 3 सिंपल स्टेप फॉलो करनी है। अगर आपने इसमें से एक भी स्टेप को मिस कर लिया तो आपका Facebook Sales Funnel उस तरह से क्रिएट नहीं होगा जिस तरह से होना चाहिए था, और आपको वो सक्सेस रेशियो नहीं मिलेंगी Facebook के ऊपर जो आपको मिलनी चाहिए थी। तो इसीलिए इन तीनों स्टेप को बहुत ही केयरफुली फॉलो करना और स्टेप बाय स्टेप इसे इंप्लीमेंट भी करना, ताकि आपका successful Facebook sale funnel create हो पाए। तो सबसे पहला स्टेप आता है कि हमें Facebook के ऊपर हेल्पफुल कंटेंट क्रिएट करना है। जी हाँ, हमें Facebook के ऊपर सबसे पहले हेल्पफुल कंटेंट क्रिएट करना है, जिससे हमारे नीश के लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो या वो किसी चीज़ के बारे में एजुकेट हो रहे हो हमारे कंटेंट के थ्रू। इस तरह का कंटेंट हमें क्रिएट करना है Facebook के ऊपर सबसे पहले। इससे होगा क्या, इससे हमारी इंगेजमेंट बढ़ेंगी Facebook के ऊपर, और अगर हमारा कंटेंट इजी टू शेयरेबल होगा तो वो हमारे कंटेंट को शेयर भी करेंगे ऐसे लोगों को जो हमारे बिजनेस से रिलेट करते होंगे, और इसी कारण से अल्टीमेटली हमारी रीच भी बढ़ेंगी Facebook के ऊपर। और कंटेंट क्रिएट करने से हमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि हमें लोगों का अट्रैक्शन मिलेगा Facebook के ऊपर, और हमारी ऐसी audience बिल्ड होंगी जो एक्चुअल में हमारे बिजनेस में इंटरेस्ट रखती होंगी। इस टाइप की audience हमारी बिल्ड होंगी अगर हम हेल्पफुल कंटेंट क्रिएट करते हैं Facebook के ऊपर। तो ये स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपको successful Facebook sales funnel create करना है तो आपको हेल्पफुल कंटेंट क्रिएट करना होगा और उसके बाद ही आप किसी चीज़ को बेच सकते हो। तो आप सवाल ये उठता है कि आप कंटेंट कैसे क्रिएट करोगे। तो आपके पास दो बहुत ही बेस्ट और आसान तरीके हैं जिसके थ्रू आप कंटेंट क्रिएट कर सकते हो Facebook के ऊपर।
सबसे पहला तो आप वीडियो के फॉर्म में कंटेंट क्रिएट कर सकते हो, जो कि आज ट्रेंडिंग टॉपिक है वीडियो। आज हर कस्टमर, हर कंज्यूमर वीडियो के फॉर्म में ही कंटेंट को कंज्यूम करना पसंद कर रहा है। वो विजुअली चीज़ों को देखना पसंद कर रहा है और उसके थ्रू एजुकेट होना पसंद कर रहा है। इसलिए अगर आप हो सके तो वीडियो के फॉर्म में ही कंटेंट को क्रिएट करना, ताकि आपके audience को भी उसे कंज्यूम करना आसान हो। अगर आप टेक्स्ट के फॉर्म में कंटेंट क्रिएट करते हो तो आजकल कोई टेक्स्ट को पढ़ता नहीं है, आज हर कोई वीडियो देखना पसंद कर रहा है। इसलिए आप हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के ऊपर फोकस करना। अगर आप वीडियो के फॉर्म में कंटेंट नहीं क्रिएट कर सकते हो तो आपके पास दूसरा ऑप्शन आता है कि आप इमेज के फॉर्म में भी कंटेंट क्रिएट कर सकते हो और उसे Facebook के ऊपर पब्लिश कर सकते हो। ये दो ऑप्शन है आपके पास कंटेंट क्रिएट करने के। तो मैं ज़्यादा आपको रिकमेंड करूंगा आप वीडियो के फॉर्म में ही कंटेंट को क्रिएट करना, इससे आपकी इंगेजमेंट बहुत ही फास्ट हो जाएंगी। तो इस तरह से आपको कंटेंट क्रिएट करना है Facebook के ऊपर। आपको समझ में आ गया, आपको हेल्पफुल कंटेंट क्रिएट करना है और इससे होगा क्या, इससे हमारी audience बिल्ड होंगी Facebook के ऊपर जो हमारे बिजनेस से रिलेट करती होंगी। अब बढ़ते हैं हम इस funnel के सेकंड स्टेप की तरफ। सेकंड स्टेप में हमें ऑफर देना है हमारी audience को, क्योंकि फर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया, audience को बिल्ड किया Facebook के ऊपर। अब उन्हीं लोगों को हमें कुछ ऑफर देना है ताकि हम उन्हें कन्वर्ट कर सके एज अ लीड। इसलिए हमें Facebook के ऊपर audience को हमारे ऑफर देना है। हमारे पास फर्स्ट स्टेप से audience तो क्रिएट हो गई, अब उन्हें हमें लीड में कन्वर्ट करना है, तो इसलिए हमें सेकंड स्टेप में हमें उन्हें ऑफर देना है। अब offers कैसे दे सकते हो आप? offers में आप कोई free giveaway कर सकते हो, या फिर आप फ्री में कोई e-book दे सकते हो, या आप फ्री में कोई ऑनलाइन webinar रख सकते हो जहाँ पर आपकी audience आके उस webinar को अटेंड करेंगी। अब ये offers देने से आपको क्या फायदा होगा, ये ऑफर से आपके पास लीड जनरेट होंगी जिसमें आपके पास उनकी ईमेल आईडी, उनके कॉन्टैक्ट नंबर और उनकी सारी डिटेल्स आ जाएंगी जो आपको हेल्प करेंगी एज अ सेल कन्वर्ट करने के लिए उन्हीं सारी audience को। इसलिए हमें उनको पहले ऑफर देना है और उन्हें लीड में कन्वर्ट करना है ताकि उनकी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल हमारे पास आ जाए। अब हमारे पास बहुत सारी लीड जमा हो चुकी है और इन्हीं लीड से हमारे पास ऐसे लोगों की कॉन्टैक्ट डिटेल जमा हो चुकी है जो एक्चुअल में हमारे प्रोडक्ट में इंटरेस्ट रखते हैं। ऐसे लोगों की कॉन्टैक्ट डिटेल हमारे पास कलेक्ट हो चुकी है ये funnel के सेकंड स्टेप से। इसलिए आपको सेकंड स्टेप में ऑफर देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे आपके पास ऐसे लोगों की कॉन्टैक्ट डिटेल जमा हो जो कि एक्चुअल में आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्ट रखते हो। अब आपके पास उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल जमा हो चुकी है, email ID, contact number, WhatsApp number, ये सारी इन्फॉर्मेशन ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास कलेक्ट हो चुकी है। अब आता है इस funnel का फाइनल स्टेप। अब सेकंड स्टेप से हमारे पास जितनी भी leads जमा हुई थी, अब हम उन सबको हमारा प्रोडक्ट बेचेंगे बार बार हमारे प्रोडक्ट की रीमार्केटिंग करके, क्योंकि हमारे पास उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल है और ऐसे लोगों की कॉन्टैक्ट डिटेल है जो कि एक्चुअल में हमारे प्रोडक्ट में इंटरेस्ट रखते हैं, ऐसे लोगों की हमारे पास कॉन्टैक्ट डिटेल है और इसीलिए हम उन्हें बार बार रीमार्केटिंग करेंगे और हमारा प्रोडक्ट बेचने की कोशिश करेंगे। और जैसे ही वो हमसे कांटेक्ट करेंगे हम उनको वन टू वन बात करेंगे और उनके जितने भी क्वेश्चंस होंगे हमारे प्रोडक्ट को लेकर हम उनके सारे क्वेश्चंस के आंसर दे देंगे। इससे होगा क्या, इससे हमारा ट्रस्ट बिल्ड होगा Facebook के ऊपर।
जो भी audience हमारे से प्रोडक्ट लेना चाहती है, अगर हमने उसके सारे क्वेश्चंस के आंसर प्रॉपरली दे दिए, वो अल्टीमेटली हमारे पर ट्रस्ट करना शुरू कर देगा। और जैसे ही उसका ट्रस्ट बिल्ड होगा हमारे प्रोडक्ट के ऊपर, हमारी कंपनी के ऊपर, हमारे ऊपर, उसके बाद हम फाइनली हमारा प्रोडक्ट उसे सेल कर सकते हैं। और इसी तरह से हमारी Facebook के ऊपर सेल्स जनरेट होती है। अब जितने भी हमारे पास सेल्स जनरेट हो गई Facebook के थ्रू, हो सके तो आप उनके टेस्टिमोनियल वीडियोस ले लीजिए। अगर वो वीडियो के फॉर्म में आपको भेजते हैं टेस्टिमोनियल, उनके रिव्यूज, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगी, क्योंकि उन्हीं वीडियोस को हम क्या करेंगे, हमारे Facebook पेज के ऊपर लगा देंगे। अब जो भी नया यूज़र आएगा हमारे Facebook पेज के ऊपर, वो उन वीडियोस को देखेगा कि जिन्होंने भी हमारे प्रोडक्ट को ऑलरेडी पहले परचेज किया हुआ है, उनका रिव्यूज़ कैसा है हमारे प्रोडक्ट को लेकर, और अल्टीमेटली नए यूज़र का भी ट्रस्ट बिल्ड होगा उन वीडियोस को देखकर। इसलिए आपको वीडियोस के फॉर्म में कलेक्ट करना सारे प्रोडक्ट के रिव्यूज़। तो यही तीन सिंपल स्टेप है Facebook के ऊपर अनलिमिटेड सेल्स जनरेट करने की। अगर आपने इन तीनों स्टेप को सही से इंप्लीमेंट कर लिया ना, तो आप Facebook के ऊपर किसी भी प्रोडक्ट को अनलिमिटेड सेल कर सकते हो। तो यही Facebook का सेल funnel है। सबसे पहले आपको Facebook के ऊपर कंटेंट क्रिएट करना है, जिससे आपके नीश के लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो या वो आपके कंटेंट के थ्रू एजुकेट हो रहे हो। उसके बाद आपके पास audience बिल्ड होंगी, उसी audience को आपको कुछ ऑफर देना है ताकि वो एज अ लीड कन्वर्ट हो जाए, और जैसे ही वो आपके लीड में कन्वर्ट हो जाती है उसके बाद आप उन्हें रीमार्केटिंग कर सकते हो और फाइनली अपना प्रोडक्ट उन्हें सेल कर सकते हो Facebook के ऊपर। इतना सिंपल प्रोसेस है, पर ये थोड़ा लॉन्ग टर्म है क्योंकि आपको कंटेंट क्रिएट करने में थोड़ा वक्त लगेगा। तो इस तरह से आप पूरा ये funnel क्रिएट कर सकते हो और Facebook के ऊपर अनलिमिटेड सेल्स जनरेट कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना ताकि आपकी आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले ऐसी वीडियो में।